हेलो फ्रेंड्स देसी जुगाड चैनल में आपका स्वागत है आज आम यह खराब एयर फोन है इसको बनाना सिखेंगे इसको कैसे बनाते हैं तो इसके लिए आपको पहले क्या करना पड़ेगा इसको खोलना पड़ेगा इसको मैंने पहले से खोल लिया है अभी देखें इसक यह वायर से वो तूड़ गए है यह तब इसको हमको लगाना है तो जैसा कि अभी हमने इस सर्कुट को भार निकाल लिया है अब इसमें वायरिंग कैसे करते हैं वो आपको बता देते हैं यहां पे देखिए आर प्लस आर माइनस लिखा हुआ है यहां पे देखिए एल माइनस एल प्लस और फिर इसके पीछे आर ग्राउंड एम प्लस और एल इसका मतलब यह आर मतलब होता है राइट सेड यह ग्राउंड मतलब उसका जो माइनस पॉइंट होता है वो यह माइक का प्लस हो गया M प्लस और यह लेफ्ट का लेफ्ट ओके अब जैसे यह L स्पिकल पे लिखा हुआ है तो अब हम इसके दोनों तार को यहां L वाली लाइन में जोड़ेंगे अब इसमें दो कलर है वायर में एक यह गोल्डन और एक यह ब्लू तो जो गोल्डन होता है वह माइनस होता है और जो ब्लू होता है वह प्लस होता है तो अब हम ब्लू वाला L प्लस पे जोड़ देंगे और गोल्डन वाले को L माइनस पे जोड़ देंगे अब यह इस पे R लिखा हुआ अब इसमें भी दो तार है एक है गोल्डन और एक है रेड तो गोल्डन वाले को हम ग्राउंड में जोड़ेंगे याने R माइनस में और रेड वाले को R प्लस में करते है अब बढेवा करत नभ यह इस पिर से अफे है और है अगे जैसा कि देखिए यहाँ पे L प्लस पे ये ब्लू कलर लगा दिये और ये L माइनस पे गोल्डन और ये R माइनस पे गोल्डन और ये R प्लस पे रेड तो अभी हमारा ये हो गए तो अभी ये वायर तो हमने इसमें से निकाल लिये तो अभी इसमें से कौन सा कनेक्शन कहा करना ऐसे तो इस पे लिखा हुआ नहीं है तो इसके लिए आपको मल्टी मीटर की जरुद पड़ेगी अभी मल्टी मीटर में आपको ये कंटिन्यूटी वाला ओप्शन लिख रहा होगा आपको मीटर को यहाँ पे सेट कर लेना है और इसको सेट करने के बाद जब आप मीटर की दोनों वायर को आपस में जोड़ोगे तो ये बजर की आवा जाएगी तो क्या करना है यहाँ पे एक वायर लगाना है फरस्ट पिन पे और इसमें से देखना है कि ये फरस्ट पिन वाला वायर कौन सा है मतलब ये रेड वाला जो है ये फरस्ट पिन का है तो इसको लगाना है माइक में ठीक है ये फरस्ट पिन हो गया माइक अब ये दूसरी तार को देखना है ये गोल्डन हो गया ग्राउन मतलब ये सेकेंड वाली पिन को ग्राउन लगाना है ये थर्ड पिन है ये लेफ्ट में भी लगा सकते हैं या राइट में भी लगा सकते हैं ये और ये ये दोनों पिन को बाकी इसको द्यान देना है ये है ग्राउन और ये है माइक प्लस अभी जैसा कि हमने चेक किया है था उसी साब से हम लगाएंगे पहले हम लगाएंगे ग्राउन तो ग्राउन पे ये गोल्डन वाला वायर लगा देते हैं अभी रेड वाले को हम माइक प्लस पे लगा देंगे ब्लू वाले को अभी आर प्लस पे लगा देंगे ग्रीन वाले को लेफ्ट प्लस पे लगा देंगे तो जैसे कि अभी हमने यह एरफोन बना लिया है अब इसको हम टेस्ट करते हैं कि यह बज रहे है या नहीं बज रहे है यह हमारा एक एरफोन और यह हमारा दूसरा एरफोन अगर आपको यह हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें सब्सक्राइब करें शेर करें और कमेंट करें तो अभी हम इसको फीट कर लेते हैं जैसे यह लगा था पहले अब इसको हम थोड़ा सा एक ग्लू लगा देंगे जिससे की यह वायर निकले नहीं और यह मजबूती से स्विट रहें अब इसको हम सुखने देंगे उसके बाद हम इसको इसको इस्तिमाल कर सकते हैं अब नहीं झाल कर सकते हैं